द्रव्य संग्रह ग्रंथ का स्वाध्याय हम और आप कर रहे हैं। ध्यान की प्रक्रिया के निमित्त क्या मैं किन किन चीजों का ध्यान करना है, आचार्य भगवंत नेमीचंद महाराज इस द्रव्य संग्रह के तृतीय अध्याय में कुछ मंत्रों के अक्षर बताए कि इतने अक्षरों के मंत्रों का जाप आपको करना है। उन मंत्रों में छत्तीस पैंतीस अक्षर का मंत्र, सोलह अक्षर का मंत्र, छह अक्षर का मंत्र, पांच अक्षर का मंत्र, चार, दो और एक अक्षर के मंत्रों की संख्या आई। अब जो पैंतीस अक्षर का मंत्र आया था या सोलह अक्षर का मंत्र आया था, उसमें सर्वप्रथम आया था नमो अरिहंताणम, नमो सिद्धाणम, नमो आयरियाणम, नमो वज्रायाणम, नमो लोए सब सावणम। ये जैन दर्शन का मूल मंत्र है। और बच्चा जब मंदिर आना चालू करता है, सर्वप्रथम उसके परिवार के लोग जब बच्चा चालीस या पैंतालीस दिन का हो जाता है और सर्वप्रथम मंदिर के दर्शन कराते हैं, संयोग से यदि वहां कोई गुरुदेव होते हैं, दिगंबर साधु होते हैं या दिगंबर मार्ग पर चलने वाले कोई साधक होते हैं, तो उस बच्चे के कान में नमोकार मंत्र सुनवाया जाता है। वो यही मंत्र है। तो इस नमोकार मंत्र में सर्वप्रथम आया है नमो अरिहंताणम, माने अरिहंत परमेष्टि के लिए नमस्कार हो। तो अरिहंत परमेष्टि, आचार्य परमेष्टि, उपाध्याय परमेष्टि और साधु परमेष्टि, ये चारों परमेष्टियां संसार में ही पाए जाते हैं। अंतर इतना है कि अरिहंत परमेष्टि का टिकट लगभग पक्का है। आठ वर्ष अंतर मुहूर्त की आयु में केवल ज्ञान प्राप्त हो सकता है और एक कोटि पूर्व वर्ष की उनकी आयु है, तो तब तक वो संसार में अधिक से अधिक रह सकते हैं, इससे ज्यादा नहीं। उसके बाद तो उनको सिद्ध पद की प्राप्ति होना ही होना है।
आचार्य परमेष्टि, उपाध्याय परमेष्टि और साधु परमेष्टि का उसी भव से भी मोक्ष है और आगामी भवों में भी मोक्ष प्राप्त कर सकते हैं। तो सबसे पहले जो नमो अरिहंताणम पद आया है, वो नमो अरिहंताणम की क्या विशेषता है, कौन है अरिहंत परमेष्टि, हम कैसे जाने के नमो अरिहंताणम आपने कह दिया है तो अरिहंत भगवान ये हैं। कोई किसी को भी कह सकता है कि ये अरिहंत है। जैसे संसार में एक सामान्य जीव हुआ, जबलपुर के पास गाडरवारा स्थान है, वहां उनकी जन्मभूमि रही है, लेकिन कुछ बौद्धिक क्षमताएं उनके अंदर अधिक होने के कारण वे अपने आप को भगवान कहते थे, अपने आप को भगवान समझते थे और उनके अनुयायी भी उनको भगवान कहकर संबोधित करते थे, भगवान कहकर जानते थे और उनकी भगवान के रूप में स्थापित पूरे भारत में तो थी, अमेरिका जैसे स्थान पर भी उन्होंने अपने नाम की नगरी बसाई। तो ऐसा कोई भी अपने आप को अरिहंत मान सकता है कि मैं अरिहंत हूं, तो मानने में कोई किसी को क्या परेशानी है। पर आचार्य भगवंत कहते हैं नाम, स्थापना, द्रव्य, भाव, ये सब कुछ चलता है। बाजार में हम जाते हैं, कभी-कभी बड़ा अजूबा सा लगता है, आश्चर्य होता है। आश्चर्य होता है कि जब बाजार में जाते हैं तो कहीं लिखा हुआ होता है महावीर चाट भंडार। अब विचार आता है कि भगवान महावीर स्वामी का नाम लिखा हुआ है या अन्य लोग महावीर के नाम से हनुमान जी को भी भगवान महा-, महावीर कहते हैं, तो या तो भगवान महावीर चाट बेच रहे हैं या भगवान हनुमान जी चाट बेच रहे हैं। सोचने वाली बात, विचारणीय बात ली बात यही होती है। और कभी-कभी चाट पकौड़ी वाले, मिष्टान वाले अपना डिब्बा भी बना के रखते हैं और उस डिब्बे पर भगवान की फोटो भी लगा के रखते हैं। और जब कोई उस मिठाई को लेके जाता है, संयोग की बात तो ये होती है कि अगर कोई जैन लेकर जाएगा तब तो वो उस डिब्बे को, उस फोटो को थोड़ा विनय का ध्यान रखेगा, लेकिन शेष लोग उस डिब्बे को लेकर जाएंगे और उस डिब्बे को कहाँ डालेंगे, कैसे डालेंगे, किस प्रकार की व्यवस्था बनेगी, ये विचारणीय बात हो जाती है। अब उन लोगों को सद्बुद्धि कौन दे कि भैया ये महान भगवान के नामों से आप अपना अनुष्ठान ठीक है, कोई बात नहीं, लेकिन ऐसे अनुष्ठान पर आप भगवान महावीर के नाम से चला रहे हैं, चलाइए, लेकिन डिब्बा वगैरह आपका जो बना रहे हैं जिसमें सामान रख के देते हैं, कम से कम उतनी तो मान मर्यादा आपकी बनी रहे कि उसमें भगवान का फोटो ना हो। तो यहाँ पर अरिहंत भगवान का क्या स्वरूप है, अरिहंत भगवान को हम किस रूप में जाने, कौन अरिहंत भगवान है, इस बात को बताने के लिए आचार्य भगवंत नेमीचंद्र जी महाराज गाथा हमारे बीच में रख रहे हैं अरिहंत भगवान के स्वरूप की। अब अरिहंत भगवान के स्वरूप की गाथा हमारे बीच में आ रही है, जो अभी भैया जी ने खोली थी। अभी तो ये नमोकार मंत्र हमारे बीच में दिखाया है, अब ये गाथा हमारे बीच में आ गई जिसमें लिखा हुआ है अरिहंत परमेष्टि का स्वरूप। अगर ये चीजें जिसमें पाई जाएं वह अरिहंत है। कोई अपने आप को भगवान कहे और अपने आप को भगवान समझ ले और अपने चार अनुयायियों को खड़ा करके जय जयकार लगवाएं कि भगवान की जय हो, भगवान की जय हो, तो किसी के जयकारा लगाने से वो भगवान नहीं हो सकता है। ये आचार्य भगवंत नेमीचंद महाराज कह रहे हैं कि आपको जिन अरिहंत भगवान का चिंतन मनन करना है उनका स्वरूप जान लीजिए कि क्या है। नट्ठ चदुघाई कम्मो दंसन सुनाण वीर मयो सुदे अत्थो अप्पा सिद्धो अरियो विचिंतिजो। नट्ठ चदुघाई कम्मो दंसन सुहनाण वीरिये मयो सुदे अत्तो अप्पा शुद्धो अरियो विचिंतिजो। कहते ऐसे अरिहंत भगवान का विचिंतिजो माने चिंतन करना है, ध्यान में आपको लाना है कि अरिहंत भगवान कैसे हैं। अब आप प्रतिदिन नमोकार मंत्र पढ़ते हैं, नमो अरिहंताणम। इस गाथा का अर्थ थोड़ा सा और चिंतन में ले आना कि जब भी आप नमो अरिहंताणम बोले तो उसका ये अर्थ है। अपने बच्चों को जब भी शिक्षा दे तो इतनी इतनी शिक्षा दे देना कि नमो अरिहंताणम, नमो सिद्धाणम, नमो आर्याणम, नमो वज्रायणम, नमो लोई सब सावणम हम बोल रहे हैं तो अरिहंत का मतलब ये है। इतना इस गाथा का अर्थ अपने अपने बच्चों को अवश्य सिखा के रखना चाहिए ताकि पंच परमेष्टि का स्वरूप क्या है, कम से कम इतनी जानकारी तो जैन होने के नाते हमको और हमारे बच्चों को होना चाहिए।
तो यहाँ पर आचार्य भगवंत कह रहे हैं कि जो अरिहंत भगवान है वो कैसे हैं? कहते हैं नट चदुघाई कम्मो, नष्ट हो गए हैं। चौदू माने चार, घाई कम्मो माने घातिया कर्म, यानी कि कर्म होते हैं आठ, ज्ञानावरण, दर्शनावरण, वेदनीय, मोहिनीय, आयु, नाम, गोत्र और अंतराय। ये आठ कर्म हमारे बीच में दर्शाए गए हैं। इनमें चार घातिया कर्म होते हैं और चार अघातिया कर्म होते हैं। चार घातिया कर्म होते हैं और चार अघातिया कर्म होते हैं। चार घातिया कर्म है ज्ञानावरण, दर्शनावरण, मोहिनी और अंतराय। ये चार घातिया कर्म जिनके नष्ट हो चुके हैं, केवल नष्ट नहीं हुए, नष्ट होने के बाद में दर्शन, सूक्ष्म, शुभ, नाम और वीर्य, ये चार गुण भी उनको प्राप्त होना चाहिए। यानी कि दर्शन गुण, सूक्ष्म गुण, ज्ञान गुण और वीर गुण, माने अनंत दर्शन, अनंत सुख, अनंत ज्ञान और अनंत वीर, ये चार गुण जिनके पास में प्राप्त होना चाहिए, जिनसे जो सहित है। और उसके बाद सुहृदयत्व, उनका जो शरीर है वो परम औदारिक शुभ शरीर हो चुका है। अब उसमें सामान्यतः निगोदिया जीवों का, स्थूल निगोदिया जीवों का वास नहीं होता है। शरीर भी जिनका पवित्र हो गया है, इसलिए बोलते हैं परम औदारिक शरीर। हमारा और आपका जो शरीर है वो सामान्य औदारिक है, एक दूसरे जीवों से सहित है। हमारे शरीर में निगोदिया जीव हैं, लेकिन अरिहंत भगवान का शरीर जो है वो परम औदारिक शरीर हो चुका है। तो सुहृदयत्व, जिनका शरीर भी शुभ हो चुका है, अच्छा हो चुका है, और शुद्धो, जो बिल्कुल शुद्ध है, अब उनमें किसी भी प्रकार का दाग, किसी भी प्रकार का विकार भाव नहीं है। ऐसे अरिहो विचिंतिजो, ऐसे अरिहंत परमेष्टि का आपको चिंतन मनन करना है। अपना नाम किसी ने अरिहंत रख लिया हो, वह अरिहंत नहीं हो सकता।
जो अपने आप को अरिहंत कहलवा रहा हो वह कभी अरिहंत नहीं हो सकता है। अरिहंत वही है जिसने ज्ञानावरण, दर्शनावरण, मोहिनी और अंतराय, इन चार घातिया कर्मों को जिन्होंने नष्ट किया हो, और इसके नष्ट करने पर जिन्होंने दर्शन, ध्यान, सुख और वीर, ये चार गुणों को जिन्होंने प्राप्त कर लिया हो, ऐसे अरिहंत भगवान को अरिहंत कहा गया है। ऐसे अरिहंत भगवान का चिंतन मनन हमें करना चाहिए। उनका चिंतन मनन करते हुए जिन्होंने चार कर्मों को नष्ट करके चार गुणों को प्राप्त कर लिया है और शुभ शरीर को प्राप्त कर लिया है, परमौदारिक शरीर जिनको प्राप्त हो गया है, ऐसे अप्पा माने आत्मा जो है उनका चिंतो माने चिंतन करना चाहिए, मनन करना चाहिए। और जो शुद्धो माने शुद्ध हो गए हैं उन्हीं को अरिहो, उन्हीं को अरिहंत भगवान कहते हैं। ऐसी जो आपा आत्मा है वो अरिहंत भगवान कहलाती है। अब ये सामान्य बात हो गई। अब अरिहंतों के बारे में विचार करेंगे तो हमें सबसे पहले अरिहंत मिलेंगे तीर्थंकर वाले अरिहंत, और तीर्थंकर वाले अरिहंत मिलेंगे तो उनके पास में 46 मूल गुण पाए जाएंगे। उनका वैभव जन्म से ही चालू हो जाता है, तो जन्म के 10 अतिशय पाए जाएंगे, केवल ज्ञान के 10 अतिशय पाए जाएंगे, 8 प्रातिहार पाए जाएंगे, 4 अनंत चतुष्टय पाए जाएंगे और 14 देवकृत अतिशय पाए जाएंगे। ये केवल तीर्थंकर वाले अरिहंतों की चर्चा है, लेकिन सामान्य जो तीर्थंकर केवली होते हैं, अरिहंत होते हैं, वे मौन भी रहते हैं, उपसर्ग वाले भी रहते हैं, अनुबद्ध भी रहते हैं और स्वयं बुद्ध भी होते हैं। ऐसे अरिहंतों के 7 प्रकार के भेद बताए गए हैं। तो जो तीर्थंकर वाले अरिहंत होते हैं उनका समोसरण लगता है। समोसरण में वो विराजमान होते हैं, जिस सिंहासन पर विराजमान होते हैं ऐसा लगता है कि वो सिंहासन पर विराजमान है, पर सिंहासन से 4 अंगुल ऊपर अधर में विराजमान रहते हैं। और सड़क पर जब उनका विहार होता है तो वहां पर उनके चरणों के नीचे वह इंद्र 225 स्वर्ण कमलों की रचना करता जाता है, पंद्रह पंद्रह की पंद्रह लाइनें बनाकर क्या वह दृश्य होगा, परिकल्पनाओं में आता है कि किस प्रकार का ठाट, किस प्रकार का वैभव उन तीर्थंकर अरिहंत भगवान का होता है। ऐसे अरिहंत भगवान का ध्यान, चिंतन, मनन हमें करना चाहिए, जिन्होंने नष्ट कर दिए हैं चार घातिया कर्म, और जो अनंत दर्शन, अनंत ज्ञान, अनंत सुख और अनंत वीर से सहित हैं, और जिनका शरीर शुभ परम औदारिक है, ऐसे शरीर में स्थित जो शुद्ध है, जिनके अब कर्म मल नहीं है, बंधने का कोई साधन नहीं है, ऐसी जो आत्मा है वे अरिहंत परमेष्टि हैं। और ऐसी अरिहंत परमेष्टि आत्मा का आपको और हमें ध्यान करना चाहिए। यही अरिहंत परमेष्टि ध्यान के योग्य है। समोसरण में विराजमान चार घातिया कर्मों के नाश करने वाले एवं अनंत चतुष्टय के धारक। अब जो परमौदारिक शरीर हो जाता है उसका मतलब होता है सप्त धातुओं से रहित, सप्त धातुओं से रहित माने सात प्रकार के शरीर में जो मज्जा आदि हड्डियां वगैरह होती हैं, हड्डी तो रहती ही हैं, जो रह, खून वगैरह रहता है, उन सप्त धातुओं से रहित परमौदारिक शरीर सहित है। और अठारह दोष जो क्षुधा प्यास आदि होते हैं वे अरिहंत भगवान को नहीं होते हैं। हमारे और आपके अंदर ये अठारह दोष विराजमान हैं। या जो अपने आप को अरिहंत कह रहा है, वो अरिहंत अपने आप को समझ रहा है, तो उसको बता देना चाहिए कि भैया ये अठारह दोषों में से तुम्हारे को पसीना आ रहा है, तुम्हारे शरीर के बाल बढ़ रहे हैं, तुम्हारे नाखून बढ़ रहे हैं, तुम्हारी आंखों की पलक ऊपर नीचे हो रही है, इत्यादि जो अठारह दोष हैं तो वे अठारह दोषों से रहित हैं। ऐसे अरिहंत परमेष्टि कहलाते हैं जिन्हें तीन कालों और तीनों लोकों के समस्त चराचर पदार्थ एक साथ झलकते हैं। सर्वज्ञ भगवान तीनों लोकों की बातें चराचर जानते हैं, पदार्थ एक साथ जिनकी दृष्टिगोचर होते हैं। ऐसे अरिहंत परमेष्टि के वीतराग स्वरूप का आप और हम बार बार चिंतन मनन करते रहना चाहिए। तो ऐसे अरिहंत भगवान का स्वरूप हम नमोकार मंत्र बच्चों को पढ़ा देते हैं, लेकिन थोड़ा सा निवेदन और है कि इन पंच परमेष्ठियों का लक्षण, पंच परमेष्ठियों के मूल गुण शॉर्ट कर में तो उन बच्चों को याद कराई देना चाहिए कि जिनके 46 मूल गुण होते हैं उनको अरिहंत, जिनके 8 मूल गुण होते हैं उनको सिद्ध, जिनके 36 मूल गुण होते हैं उनको आचार्य, और जिनके 25 मूल गुण होते हैं उन्हें उपाध्याय, और जिनके 28 मूल गुण होते हैं उन्हें साधु परमेष्टि कहते हैं। इतनी सामान्य जानकारी तो उस 1.5 साल के बच्चे से हमें करा देना चाहिए। शेष चर्चा सिद्ध परमेष्टि के स्वरूप की चर्चा अगले सत्र में हम करेंगे। तब तक के लिए हम आपसे अनुमति चाहते हैं। जय जिनेंद्र, वंदना, प्रणाम सभी जीवों को।